Corona virus से संक्रमित हो जाने के बाद चौदह दिन तक व्यक्ति को आइसोलेट रहना पड़ता है। ऐसा कहा जाता है कि अगर इन चौदह दिन में डॉक्टर द्वारा दिए गए सुझावों को ढंग से फॉलो किया जाए तो व्यक्ति की कोरोना रिपोर्ट नेगेटिव आ सकती है। लेकिन कुछ वैज्ञानिकों ने Corona Virus को लेकर एक नया खुलासा किया। वैज्ञानिकों के अनुसार कोरोना संक्रमित होने के बाद व्यक्ति के शरीर में Corona Virus के कुछ अंश तीन महीने तक सक्रिय रह सकते हैं। आइए जानते हैं इस रिपोर्ट के बारे में। Corona Virus का जीवन चक्र। माई उपचार के अनुसार कोरोना एक विषाणु जनित रोग है। विषाणु एक बिना कोशिका का सूक्ष्म जीव है जो नाभिकीय अम्ल और प्रोटीन से बनता है। इसकी सबसे खास बात यह है कि ये अपना जीवन चक्र खुद नहीं चला सकता। इसके लिए उसे किसी जीवित कोशिका की जरूरत होती है। यही वजह है कि ये इंसानों को प्रभावित करता है। यह हजारों सालों तक वातावरण में मौजूद रह सकता है। ये वायरस निर्जीव रूप में एकत्रित रह सकते हैं। जब ये हमारे संपर्क में यानी कि किसी जीवित कोशिका के संपर्क में आता है तब ये सक्रिय हो जाता है। Corona Virus मानव शरीर की कोशिका में जीन में बदलाव कर देता है, जिससे कोशिका इसका आदेश मानने लगती है। ऐसा बड़ी तेजी से होता है। हाल ही में इटली और ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने रिसर्च में पाया है कि Corona Virus से पीड़ित व्यक्ति में कोरोना के अंश इलाज से ठीक होने के बाद भी मौजूद होते हैं। इस रिपोर्ट के अनुसार Corona Virus के कुछ अंश छियासी दिनों तक व्यक्ति के शरीर में मौजूद रह सकते हैं। रिसर्च में यह भी पता चला है कि जिन लोगों में वायरस का प्रभाव ज्यादा था उनमें ट्रीटमेंट लेने के बाद Corona Virus का अंश ज्यादा दिनों तक रहा। जिन लोगों में वायरस का अधिक प्रभाव नहीं हुआ उनमें पोस्ट कोविड के लक्षण ना के बराबर रहे। माय उपचार के अनुसार Corona Virus के मरीजों के लिए शुरुआती पांच दिन महत्वपूर्ण होते हैं। अगर इन पांच दिनों में अच्छी देखभाल और दवाओं से वो जल्दी ठीक होते हैं तो उनमें इसका असर काफी कम होता है। Corona Virus के गंभीर मामलों में ऐसा पाया गया है कि उनके संक्रमित होने के कई दिनों के बाद तक बीमारी का प्रभाव देखने को मिला। इनमें थकान, गले में खराश आदि लक्षण शामिल थे। वहीं कुछ मामले ऐसे भी थे जिनमें इस वायरस से संक्रमित होने के बाद कोई लक्षण नजर नहीं आए और वो अपने आप ही ठीक हो गए। इसलिए ऐसे मरीजों के शरीर में वायरस बहुत जल्द ही निकल जाता है। ये बात इम्यूनिटी की मजबूती पर निर्भर करती है कि वायरस का प्रभाव किस पर ज्यादा और किस पर कम होगा। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करें। साथ ही अपने व्यूज हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Daily Trending News की रिपोर्ट। सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग News के लिए।